माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की हत्या हो चुकी है। अतीक के पांच बेटों में एक असद का भी एनकाउंटर हो चुका है। वहीं अतीक के दो बेटे जेल में बंद हैं, तो दो नाबालिग बेटे बाल सुधार गृह में हैं। अतीक की पत्नी शाइस्ता परवीन भी उमेश पाल हत्याकांड की आरोपी हैं। शाइस्ता भी फरार चल रही हैं। इस बीच हमने अतीक अहमद की संपत्ति का ब्यौरा खंगाला। कानूनी तौर पर उनके पास कितनी संपत्ति है, अभी तक अतीक की कई बेनामी संपत्तियों का भी खुलासा हुआ है। ऐसे में ये जानने की कोशिश की कि उनके पास कितनी बेनामी संपत्ति है। आइए आपको हम सिलसिलेवार ढंग से बताते हैं। 2019 लोकसभा में अतीक अहमद ने पीएम नरेंद्र मोदी के खिलाफ वाराणसी से चुनाव लड़ा था। तब उसे 833 मत मिले थे। उस दौरान वे प्रयागराज की नैनी जेल में बंद था। अतीक ने अपने चुनावी हलफनामे में संपत्ति का पूरा ब्यौरा दिया था। इसके अनुसार उसके पास करीब 27 करोड़ 50 लाख रुपए से ज़्यादा की संपत्ति थी। आठवीं पास अतीक के नाम दो करोड़ सतासी लाख से ज़्यादा की चल संपत्ति, जबकि 24 करोड़ निन्यानवे लाख से ज़्यादा की अचल संपत्ति दर्ज थी। अतीक के नाम महंगी गाड़ियां, चार राइफल और पिस्टल दर्ज थी। अतीक की पत्नी शाइस्ता परवीन के नाम 50 लाख रुपए से ज़्यादा के गहने हैं। इसके अलावा अतीक के नाम प्रयागराज से लेकर दिल्ली और ग्रेटर नोएडा तक प्लॉट, फ्लैट, बंगला और खेती लायक भी ज़मीनें हैं। यूं तो बेनामी संपत्तियों को लेकर अलग अलग दावे किए जाते हैं। हाल ही में ईडी ने अतीक के करीबियों और उसके जानने वाले लोगों के ठिकानों पर छापेमारी की। अब तक जो सामने आंकड़े आए हैं उसके अनुसार अतीक के पास पाँच हजार करोड़ रुपए से अधिक की बेनामी संपत्ति है। वहीं कुछ रिपोर्टर्स ने यह भी दावा किया, कुछ रिपोर्ट्स ये दावा कर रही है कि अतीक के नाम पंद्रह हजार करोड़ से ज़्यादा की बेनामी संपत्ति है। साबरमती जेल में रहने के दौरान अतीक अहमद ने एक बिल्डर को धमकी दी थी। अब उसका चैट भी वायरल हो रहा है। इसमें अतीक ने बिल्डर से पाँच करोड़ रुपए मांगे थे। अतीक ने कहा था कि जो उसके बेटे उमर और असद का हिसाब है वो दे दो। बताया जाता है कि बिल्डर ने अतीक के कहने पर उसके बेटे असद को 80 लाख रुपए भी दिए थे। अतीक अहमद ने उन्नीस सौ छियानवे में शाइस्ता परवीन से निकाह किया था। इन दोनों के पांच बेटे हैं, मोहम्मद उमर, मोहम्मद अली, असद अहमद और दो नाबालिग बेटे जो कि मोहम्मद उमर और मोहम्मद अली जेल में बंद है, जबकि दो नाबालिग बेटे जिनका हमने जिक्र किया वो सुधार गृह में हैं। वहीं अतीक का बेटा असद अहमद उमेश पाल हत्याकांड का आरोपी था और 24 फरवरी को हुए हत्याकांड के बाद से पुलिस उसे ढूंढ रही थी। तेरह अप्रैल को यूपीएसटीएफ ने झांसी में असद का एनकाउंटर कर दिया। असद पर पाँच लाख का इनाम घोषित था। दो लाख के इनामी मोहम्मद उमर पर रंगदारी का आरोप है। पिछले साल अगस्त में उसने सीबीआई के सामने सरेंडर कर दिया था। वहीं मोहम्मद अली पर हत्या के प्रयास का मामला दर्ज है, जबकि दो नाबालिग बेटों को उमेश पाल हत्याकांड के मामले में पुलिस ने हिरासत में लिया है।